पंडित जी, लेकिन जहां तक बात है, आप आडवाणी जी की बात कर रहे थे, तो आडवाणी जी की बात को देखते हुए जैसे आडवाणी जी आरएस RSS के मुख्यालय की ओर पहुंचे, वही राजनाथ सिंह भी पहुंचे, तो ये जो है RSS इन दोनों बड़े नेताओं को, एक राष्ट्रीय अध्यक्ष है और दूसरे भाजपा की जहां तक बात है, भाजपा के लिए सबसे ज्येष्ठतम कद्दावर नेता है, ज्येष्ठतम नेता है, तो ऐसे लोगों को जब बुलावा दिया जा रहा है या वो वहां पर पहुंच रहे हैं, क्या बीजेपी जो है वो इस पूरी होड़ में लगी हुई है कि हम RSS से कितने जुड़े हुए हैं, हम RSS को कितना मानते हैं, ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं, या RSS ये दिखाने की कोशिश कर रहे हैं कि बीजेपी का हमारे बगैर कुछ नहीं चलेगा?
कदवर देखिए, ऐसा है कि यहाँ पर सब अपनी अपनी सहूलियत के ऊपर चल रहा है। मोहन भागवत जो है वो डेफिनेटली भारतीय जनता पार्टी की नकेल अपने हाथ में रखना चाहते हैं और भारतीय जनता पार्टी की नकेल एक हिंदू संगठन के हाथ में हो, देश को चलाना है तो डेफिनेटली कहीं ना कहीं आपको डेमोक्रेटिक विचार रखने पड़ेंगे। कहीं ना कहीं आपको चार जो हमारे हिंदू मुस्लिम सिख ईसाई जो भाई हैं हम लोग, उनको लेकर साथ में चलना पड़ेगा। कहीं ना कहीं आपको राम मंदिर भी बनवाना है तो मुसलमानों की सहमति के साथ बनवाना पड़ेगा। राजनाथ सिंह की कुंडली का जब हम अध्ययन करते हैं, एक प्रखर नेता, एक चाणक्य नीति और चाणक्य बुद्धि को चलाने वाला व्यक्ति, जिसने अपनी चुप्पी से, जिसको आप मराठी में सुम बोलते हैं, चुप्पी से नितिन गडकरी को बाजू में बिठा लिया और आप कुर्सी पे बैठ गए।
जी।
गुरु, शनि, मंगल राजनाथ सिंह का अति बलशाली है, इसलिए राजनाथ सिंह जो चाल चलेंगे उसमें आडवाणी भी पीछे बैठ जाएंगे, चाहे प्रणाम करके पीछे बिठा दें, ठीक है ना।
जी।
जैसे घर का कोई बुजुर्ग होता है, हम बोलते हैं कि आप पापा जी बैठ जाइए या दादाजी आप बीच में मत बोलिए। जनरेशन गैप है। आगे आने वाले दिनों में राजनाथ सिंह नरेंद्र मोदी को आगे लेकर इस देश में अपनी सत्ता कायम करने की कोशिश करेंगे। मगर मैं आज भी इस टीवी, आज भी लेमन के माध्यम से ये बात कहना चाहता हूं और अगले शोज में भी कहूंगा कि ज्यादा से ज्यादा अगर आप नागपुर जाएंगे, भारतीय जनता पार्टी के लोगों से ज्यादा से ज्यादा अगर आप नागपुर जाएंगे और मोहन भागवत या राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के चक्कर काटेंगे तो उतना ही आपका भारत में वोट बैंक कमजोर होगा।
जी जी जी।